Unsaturated hydrocarbons में सेकेंड पार्ट होता है alkynes. एल्केन्स और एल्कीन्स के बाद थर्ड चीज आती है हमारे पास alkynes. और अगर हम unsaturated hydrocarbons में देखें तो unsaturated hydrocarbons में नेक्स्ट आता है हमारे पास alkynes. एल्कीन्स में हमने देखा था कि वहां पर दो कार्बन्स के बीच में डबल बॉन्ड होते हैं। सेम इसी तरीके से alkynes में किन्हीं भी दो कार्बन्स के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होते हैं। प्रीवियसली हमने alkenes में देखा था कि डबल बॉन्ड होने के लिए कम से कम दो कार्बन्स का होना जरूरी है और हमने रीजन भी देखा था। सेम इसी तरीके से alkynes फॉर्म होने के लिए भी मिनिमम दो कार्बन्स का होना जरूरी है, क्योंकि alkynes तब फॉर्म होते हैं जब दो कार्बन्स के बीच में ट्रिपल बॉन्ड हो। सबसे पहले हमने एल्केन्स देखे थे जिसमें सिंगल बॉन्ड होता है हमेशा, फिर हमने alkenes देखे जिसमें किसी भी दो कार्बन्स के बीच में डबल बॉन्ड होता है, एंड लास्ट हमारे पास है alkynes जिसमें किसी भी दो Carbon के एटम्स के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होता है। और कोई भी हाइड्रोकार्बन जिसमें Carbon के दो एटम्स के बीच में ट्रिपल बॉन्ड हो उसे हम alkynes कहेंगे। प्रीवियसली हमने एल्केन्स का जनरल फॉर्मूला देखा था, that is C N H two N plus two. इसके बाद alkenes का जनरल फॉर्मूला देखा था C N H two N. Next alkynes का जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N minus two. Same previous topics की तरह ही यहाँ पर एन नंबर ऑफ कार्बन्स को रिप्रेजेंट कर रहा है और alkenes में भी हमें मिनिमम दो Carbon चाहिए थे तो यहाँ पर भी मिनिमम दो ही कार्बन्स होंगे। सो alkynes के एग्जाम्पल्स होंगे like ethyne, propyne, methyne, butyne and बहुत सारे। बस एक ऐसा हाइड्रोकार्बन जिसमें किन्हीं भी दो Carbon के एटम्स के बीच में ट्रिपल बॉन्ड हो।